अब हमें लेना है ये शेप फंटी, ठीक है। पैंट के थोड़ी सी लूज है हल्की सी थाई में, तो इसलिए हमें इस तरीके से निशान नहीं लगाना है। हमें यहाँ पर इस जगह से दो इंच ऊपर निकालेंगे स्केल को और यहाँ पर इस तरीके से निशान लगा लेंगे। ये देखिए तो दोस्तों यहाँ पर हम पैंट कटिंग करने वाले हैं फिटिंग वाली, ठीक है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर एक निशान लगाना पड़ेगा इस तरीके से। यहाँ पर एक निशान लगाएंगे, दूसरा निशान ये लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर इसकी लंबाई है 38 यानी 38 इंच, तो यहाँ पर एक इंच निकालेंगे ऊपर और 38 इंच पर लगाएंगे निशान और 2.5 इंच लेंगे बॉटम में फोल्ड होने के लिए। अब बात करते हैं इसकी कमर की। कमर है इसकी साढ़े चालीस इंच, ठीक है, साढ़े चालीस इंच इसकी कमर है और इसकी हिप है इकतालीस इंच, तो हम इकतालीस इंच हिप से ही इसकी लटक निकालेंगे। तो लटक हम निकालेंगे यहाँ पर इकतालीस, इकतालीस का यहाँ पर फोर भाग एक चौथाई होता है साढ़े इकतालीस इंच का, साढ़े दस में एक सूत कम, मगर इसमें हम आधा इंच कम करके और हम यहाँ पर निकालेंगे पौने दस इंच, ठीक है। तो हमने पौने दस इंच पर निशान लगा दिया है इस तरीके से ये, ठीक है। एक थोड़ा निशान को आगे बढ़ा देंगे। उसके बाद में यहाँ पर निशान लगाएंगे एक लंबाई का। ये निशान हो गया लंबाई का और दूसरा निशान हो गया जो हम तुरपाई करते हैं ना बॉटम में, उसके लिए आप ढाई इंच से तीन इंच तक लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर ढाई इंच का निशान लगाया था, मगर मैं इसमें तुरपाई करूंगा तो मैंने यहाँ तीन इंच पर निशान लगा लिया है, ठीक है। अब उसके बाद हम लेंगे एक शेप, जो हिप पे शेप आता है वो लेते हैं हम इस स्केल से, तो वो हमें लेना है इस तरीके से। शेप लेने के बाद में यहाँ पर हमने पॉकेट की लेंथ लेना है, तो पॉकेट की लेंथ लेंगे हम सवा सात इंच पे, ठीक है। और पॉकेट का जो फैलाव लेंगे वो लेंगे ढाई इंच पे, और ढाई इंच पे फैलाव लेने के बाद यहाँ पर लगाएंगे एक निशान इस तरीके से। निशान लगाने के बाद में यहाँ टाँकी बांधेंगे, ठीक है, यहाँ टाँकी बांधेंगे, जो हमारी पॉकेट का मुंह होगा वो होगा सिक्स इंच। अब यहाँ पर हम इसकी कमर है साढ़े चालीस, साढ़े चालीस कमर पे निशान लगाने के लिए हमें सबसे पहले लेना, लेना होता है सिलाई मार्जिन। तो सिलाई मार्जिन लेंगे हम, जितना भी हम दबाव लेते हैं उतना हम सिलाई मार्जिन ले लेंगे, ठीक है, मान लो आधा इंच। और उसके बाद हम कमर नापेंगे, साढ़े चालीस का फोर भाग एक चौथाई होता है दस इंच एक सूत। उसके बाद लेंगे सिलाई मार्जिन, ठीक है। अब इसकी है थाई सत्ताईस इंच, ये सत्ताईस इंच, ठीक है। अब सत्ताईस का हम हाफ करेंगे, हो गया साढ़े तेरह इंच, ठीक है। उसके बाद में फलाई की गोलाई के लिए लेंगे हम पौने दो इंच और इसको बिल्कुल सीधा सीधा कर लेंगे। ये देखिए यहां से लेंगे गोलाई, गोलाई लेने के बाद में हमें जहां से फलाई अपनी अटैच करना है वो लेंगे सवा दो इंच, ये इस प्रकार सवा दो इंच पे हमने यहाँ पर निशान लगा दिया जहां से हम फलाई अटैच करेंगे। अब हमें अपने सामने को डाउन करना है, ठीक है। तो हम सामने को डाउन करेंगे यहाँ पर पौन इंच, तो इस तरीके से नापेंगे और पौन इंच डाउन करेंगे। हमें लेना है कि शेप फंटी, और यहाँ तक लगाएंगे जहाँ से हमने पॉकेट का फैलाव का निशान लगाया था और इस तरीके से निशान लगा देंगे। ये देखिए, ये हमने निशान लगा लिया। निशान लगाने के बाद में अब यहाँ पर दोस्तों हमारे इसकी जो थाई है वो है 27 इंच, 27 का हाफ लिया हमने साढ़े तेरह इंच, ठीक है, ये हो गया साढ़े तेरह इंच। साढ़े तेरह का हाफ लिया हमने पौने सात इंच, ये हो गया, ठीक है। ये है हमारा क्रीज वाला निशान। अब हम यहाँ पर इस तरीके से एक निशान लगाएंगे और यहाँ पर 27 का हाफ लेंगे साढ़े तेरह इंच, ये देखिए, ठीक है, ये हो गया साढ़े तेरह। अब साढ़े तेरह का हाफ लेंगे पौने सात इंच, बॉटम है इसका सत्रह इंच, तो हम सत्रह का यहाँ पर फोर भाग करेंगे एक चौथाई, तो यहाँ पर होता है सवा चार इंच, ये देखिए, और यहाँ पर सवा चार इंच, यानी कि टोटल जो हो गया वो हो गया साढ़े आठ इंच। अब हमें लेना है ये शेप फंटी, ठीक है, पैंट के थोड़ी सी लूज है हल्की सी थाई में, तो इसलिए हमें इस तरीके से निशान नहीं लगाना है। हमें यहाँ पर इस जगह से दो इंच ऊपर निकालेंगे स्केल को और यहाँ पर इस तरीके से निशान लगा लेंगे, ये देखिए, ठीक है, हल्का सा क्रास। फिर ये दो इंच यहाँ पर हम जैसे पढ़ लेंगे 28 इंच पे यहाँ पर हमने निशान लगाया था ये वाला, तो 28 इंच हम इस तरीके से रखेंगे इस जगह और यहाँ पर निशान लगा लेंगे, ठीक है, हल्का सा क्रास। अब हमारे यहाँ निशान लग चुके हैं, अब इसकी हम कर लेंगे कटिंग। अब फ्रेंड यहाँ पर हमने अपना सामना कटिंग कर दिया है। अब हम कटिंग करेंगे बैक। बैक कटिंग करने के लिए हमें इस तरीके से अपने कपड़े को बिछा लेना होगा इस प्रकार, ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से बिछा लेंगे। बिछाने के बाद अब हमें इस पे अपना सामना रख देना है, यहाँ से मिला के रखेंगे इस साइड से, ठीक है, क्योंकि हमारा यहाँ पर करीब चार इंच कपड़ा आ जाना चाहिए। चार ले लो, सवा चार, साढ़े चार ले लो, साढ़े तीन ले लो, ठीक है, जितना भी आपके पास कपड़ा हो उतना आप यहाँ पर ले सकते हैं। अब दोस्तों मैंने अपने सामने को यहाँ बिछा दिया है। सामने को बिछाने के बाद अब हमें एक निशान लगाना होगा इस प्रकार, ये देखिए, ठीक है। दूसरा निशान लगाएंगे यहाँ पर, ये लटक की सीध में जो लगाया था हमने। उसके बाद हम बॉटम में नीचे लेंगे सवा इंच, इस तरीके से देख लीजिए आप, ये हमने यहाँ पर लिया सवा इंच का निशान। उसके बाद में यहाँ पर लेंगे हम ढाई इंच का, क्योंकि थोड़ी सी लूज है मैंने आपको बताया। अगर बिल्कुल फिटिंग में आप पैंट पहनना चाहते हैं या कटिंग करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर लेंगे सवा दो इंच। यहाँ से अपने बैक पल्ले को उठाएंगे पौने दो इंच और इस तरीके से यहाँ पर लगाएंगे निशान, ठीक है। ये देखिए निशान लगाने के बाद में हम लेंगे स्केल शेप फंटी। अब हमने यहाँ पर 28 इंच यानी कि 2 इंच ऊपर निकाल के निशान लगाया था इस तरीके से, तो हमें बैक पार्ट में भी इसी तरीके से निशान लगाना है। ये चीज़ का ध्यान रखें। अगर आपने यहाँ से मिला के लगा दिया ना थोड़ी सी लूज पैंट में, तो वो जुड़ाई करते टाइम पल्ला ऐंठेगा। तो यहाँ पर इस तरीके से हम हल्का सा क्रास करेंगे। क्रास करने के बाद फिर हमने यहाँ से निशान लगाया तो यहाँ से इधर आएंगे और यहाँ पर एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारी इसकी हिप है साढ़े इकतालीस इंच, ठीक है। यहाँ पर लगाएंगे सिलाई मार्जिन साढ़े इकतालीस इंच का चौथाई होता है सवा दस एक सूत, ठीक है। तो यहाँ निशान लगाएंगे, आधा इंच की लूजिंग देंगे। अब लगाएंगे हम कमर का निशान, तो यहाँ पर हम देखो आधा इंच सिलाई मार्जिन लेंगे, कमर है साढ़े चालीस, साढ़े चालीस का फोर भाग एक चौथाई होता है यहाँ पर दस इंच एक सूत। यहाँ पर लेंगे बैक पार्ट में जो प्लेट पड़ती है एक इंच। उसके बाद सीट जुड़ाई के लिए लेंगे हम यहाँ पर सवा दो इंच, आप चाहें तो ढाई इंच भी ले सकते हैं, ठीक है। अब हमने ये निशान लगाया था ये वाला, इसको इसको मिलाना है इस तरीके से। ये देखिए निशान मिलाने के बाद अगर आपका आधा इंच और हट रहा है ना, क्योंकि हल्की सी लूज पैंट है, तो इसकी टेंशन बिल्कुल ना लें, आप ज़्यादा क्रास ना करें स्केल को, ठीक है। हल्का सा सीधा करके ही रखें और इतना अगर बढ़ती आ रहा है तो आने दें, ठीक है। और यहाँ पर लगा दें निशान। निशान लगाने के बाद में अब यहाँ से हम इस तरीके से यहाँ कटिंग करेंगे, तो यहाँ पर निशान लगाएंगे, यहाँ से दे देंगे गोलाई। दोस्तों हमारी पैंट कटिंग के लिए बिल्कुल रेडी है। अब इसकी हम कर लेंगे कटिंग। यहाँ से जो इसका शेप है वो इसके बराबर ही कटिंग करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड यहाँ पर हमारी पैंट कटिंग हो चुकी है। मैंने आपको शुरू में बता ही दिया कि जो हमारी पैंट है वो हल्की सी थाई में लूज है, ठीक है, और बिल्कुल फिट वाली नहीं है। जैसे कि कुछ लोग होते हैं तो वो थोड़ी सी लूज पहनना पसंद करते हैं कि उसमें की पैंट कटिंग करिए।